श्रीमाद हूम रेमेडीज में आपका स्वागत है और हम उपको बताने जा रहे हैं टमाटर के उच्छकुने टमाटर स्वादिष्ट होने के साथ पाचक भी होता है पेट के रोगों में इसका प्रियोग औसिदी कि दरखिया जा सकता है जी मिचलाना धकार्याना पेट फुलना मूग के च्छाले मसुडों में दर्ब में टमाटर का सूप अद्रप और नमक डालकर प्लिया जाए तो तुरंत फायदा होता है टमाटर के सूप में शरीर में स्फूर्थी आती है पेट भी हलका रहता है जाफ कि घरिया जन करेंगे यह ख़ी है । ऑसंडिय में गरम गरम सूप शरीर कि उस तुल्ता में टमाटर का सेवन अती लागता है अहीं गूता है रखता रखता अगर आपकी रखत कमी है तो इसका रिजन तक प्रयोग जवाब करेंगे तो उसमें फायदा होगा टमाटर के खुबी यह है कि इसके विटैमिन गर्म करने से भी नस्त नहीं होते हैं बेरी बेरी गठिया जाता है एक्जीमा में इसका सिवन आराम देता है ज्वर के बाद की कमजोरी दूर करने में इससे अच्छा कोई विकल्प नहीं है मदू में के रोग में यह सर्शिष्ट पत्र है टमाटर में विटैमिन सी होता है जो कि इम्मिनिटी के अस्तर को बढ़ाता है जिसे साभारन सर्दी और कफ की शिकायद में होती है पर आपको गॉल्प स्टोन है और लीवर कंजेशन में भी टमाटर का सेवन जो है वो कारगर से दुखता है हम क्या सकते हैं कि टमाटर पूशक तत्व को पूशक तत्व का खजाना है क्योंकि इसमें पाया जाने वाले विटैमिन ए आखो और तुच्छा के लिए और प्रोटेसियम मान स्पेसियों में होने वाले इंट्रिम में भी फायदा पहुंचाता है टमाटर में जो लावन का तत्व होता है उसे लाइकोपीन कहते हैं यह तत्व शरीर को बिजाती है पदात बजल्द टॉक्सिन्स से मुक्त करने में सहायक होता है लाइकोपीन शरीर को फ्री रेडिकल से मुक्त कराने के माबले में बीटा कैरोटीन तो बीटा जो एंटी अप्सिडेंट होता है तो बीटा कैरोटीन से भी आगे है यह अनुसंदार में पाया गया है कि टमाटर के नेमिक सेवन से प्रोस्टेट कैंसर से बचाओ होता है इस्राइल के वेज्यानिकों के अनुसारत टमाटर फेफड़े बढ़ियां और गरभासे की कैंसर से बचाओ करता है और सबसे एक सुप्रत तत यह है कि टमाटर सेवन करने से व्यक्ति लंबे समय तक गुढ़ा पेट चमेट पेड़ी में आता है तो यह चैनल के कुछ फायद है तो धन्यवाद आप मारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दिशिए